ओम गरिंग गरिंग श्री लक्षमी बासु देवाई नमहा बचकर 47 बिनट दिन तक रहेगा नक्षत्रों की बात करें तो आज चित्रा पुर्ण रात्वी तक का योग है आज चंद्रमा कंड्या राशी में दिन रात में संचार करेंगे तो आईए जानते हैं 10 अगस्त 2014 शनिवार का राशी फल बिस्तार से मेश राशी आपके अंदर एक बिशेश आकर संद्रहेगा जमीन जायदात के मामले में आपको लाव होगा और योजनाय सफल होंगी आपको अपने पिता के आशिरवाद से तरक्की मिलेगी और आपके रुके कारे पुर्ण होने से आपका मन काफी पसंद्रहेगा शाम के समय माता को शारीरी कश्ट होने से आपको दोड़ो भाग करनी पड़ सकती है देर राद तक सब कुछ सामानने हो जाएगा द्रिश राशी आज का दिन सफलता से भरा होगा और वाग्य आपका साथ देगा आपके रुके कारे पुर्ण होंगे और वाग्य साथ भी देगा आप निर्वेता से अपने कारियों को संपन कराने में शक्छम रहेंगे जीवन साथी के साथ आज बहुत मधूर संबन्ध रहेंगे उनकी सला से आप धन का निवेश करेंगे तो आपको उसमें लाभ होगा पाहन से यात्रा करते वक्त थोड़ा सा सावधान रहें मिथुन राशी आपके कारोबार से जुड़ी योजनाय सफल होंगी किस्मत चमकेगी और आपके आनंद में प्रित्धी होगी और चारिता में बिल्कुल भी ना उलजना आपको जो खाना हो जो चाहिए बेहिचक कह देना आपका धन कहीं रुका हुआ है तो आज मिल सकता है गुद्धी विवेक से लिए गए निर्णे लाफ देंगे शाम से लेकर रात का समय आनंद में पितेगा करकराशी पैसों के लेन देन के मामले में सत्रक रहें बरना आपका नुकसान हो सकता है आप अपने सुभाब के प्रती कमभीर रहें कड़ी मेहनत से कारियों में सफल ह हो सकेंगे भौतिक सुक साधनों में खर्च अधिक होगा शत्रु अपने शर्यंत्रों में सफल नहीं हो पाएंगे खुश मिजाज व्यक्ति होने के कारण लोग आपके करीब आने के बारे में सोचेंगे और आपके साथ जान पहचान बढ़ाएंगे सिंग राशी आपको आर्थिक मामलों में लाब होगा आत्म विश्वास के साथ किये गए कारे सफल होंगे और योजनाएं पुर्ण होंगी पुराने रुके हुए कारे थोड़ा खर्च करने से बन सकते हैं नई योजनाओ पर काम शुरू हो जाएगा शत्रु आपके प्रा दुलाराशी यदि पिछले दिनों से शरीम में कोई कष्ट चला आ रहा है तो उसमें सुधार होगा संतान से शुब समाचार गिल्ले के संकेत है आपको परिवार के लोगों से हर परकार का सैयोग प्राप्त होगा बाणी में सैयम रखे आप अपनी कारे कुशलता से हर मामल शौट कुशलता आपको प्राप्त होगी दुलाराशी आपकी श्रक्षणिक दिशा में तरक्ती होगी शिक्षा के प्रति आपकी रुची पढ़ेगी नया कारे शिकने में सफल होंगे आप अपनी बातों को स्यत्य सावित करने में सफल होंगे माता पिता गुरु के प्रति निष्ठा भक्ती भाव प्रतिष्ठा विध्धी में सहायख होगा शाम को किसी मामले में फसकर आपको चोट लग सकती है साउधान बने रहें विश्यक राशी आपके घर में खर्च की अधिक स्थिती आ सकती है आपके मान सम्मान में बिद्धी होगी आप अपने शोरे और प्रथिवासे शत्रों पर विजय प्राफ कर लेंगे और आपका मन का भी प्रसन रहेगा शाम से लेकर राद तक आपका मन अच्छे कारे में लगेगा और प्रिये व्यक्तियों के दर्सन से मन प्रफुलित रहेगा सैर सपाटे वो मौज मस्ती में समय प्रतीत होगा धनुराशी विद्या बुद्धी ग्यान की व्रती होगी आपके कठिन प्रयासों से इच्छा की पूर्ती होगी शासन द्वारा आपको सम्मानित किये जाने की प्रबल संभाबना है शाम को धार्मिक नुष्ठानों पर समय व्यतीत होगा शुभ ब्याय किर्ती की व्रती होगी आपके धन सम्मान में व्रती होगी और कारे भी सित्ध होगा मकर राशी आपके कारे पूर्ण होने की संभाबना है बिना मांगे किसी को सलाह न दे उस पर उल्टा ही असर होगा रात के समय खूंडने कार में नगेंगे जिससे आपका मन शांत और प्रसंद रहेगा आपके धन सम्मान में विद्धी होगी और कोई मिलने आपके घर आ सकता है इससे आपका मन खुश रहेगा कुंबराशी आमदने की बढ़तरी के लिए किये गए प्रयास शत प्रतिशत सफल होगे अच्छे मार्गो द्वारा प्राप्त धन से कोश में विद्धी होगी भाग्य की दिष्टी से आज का दिन अच्छा रहेगा आज आपको हर शित्र में लाव की प्राप्ति होगी आपको मित्रों का सहयोग मिलेगा एवं नए अच्छे मित्र भी मिलेंगे आपका दिन लाव से भरा होगा और योजनाय सफल होगी मेन राशी आपकी संपत्ति में ब्रद्धी होगी आपको ननिहाल से भी मान सम्मान मिलेगा आपको पत्नी पक्ष एवंग पत्नी की ओर से पुर्ण सयोग मिलेगा नौकरी में कोई आपकी चुबली कर सकता है शाम के समय परिशानी हो सकती है अपने गुरु के प्रती निष्ठा वो भक्ति भाव पुर्ण रखे आपके सम्मान में बित्री होगी और रुके कारे पुर्ण होगे तो ये था 10 अगस्त 2024 शनीवार का राशिफल पिस्तार से ईश्वर आपका मंगल करें